हेलो फ्रेंट्स, स्वदेशी उप्चार में आपका स्वागत है। फ्रेंट्स, आज हम बात करेंगे कटहल के बीजो के बारे में। दोस्तों, उपाय जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल स्वदेशी उपचार को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लें। ताकि हम आपके स्वासंबंधी जानकारी आप तक देते रहें। तो फ्रेंट्स जानते हैं कटल के बीजों में छिपा है आपकी खुब सुद्धी का राज। लड़कियां अपनी तोचा की खास दिखभाल करने के लिए हर तरह की ब्यूटी प्रोटेस्ट का इस्तमाल करती रहती हैं। पर क्या आप जानती हैं कि हमारे घर पर ही ऐसे कई खास उपाय मौझूद हैं। जिनका इस्तमाल करने से आपकी तोचा में प्राकितिक निखार आ सकता है। इनमें से ही एक खास उपाय को आज हम बताने जा रहे हैं। इसका उपयोग आप गर्मी के समय में कर सकती हैं। ये जादूई उपाय हैं कटहल का बीज। जिहां आप इस बीज का उपयोग करने से चमक्ती दमक्ती तचापा सकती हैं। तो जाने इसके बीज से होने वाले अजबुत फायदे के बारे में। पहला है कॉंपलेक्शन निखरता है। कटहल के बीज में फाइवर की भरपूर मात्रा पाई जाती है। जो हमारे डाइजेस्टीन सिस्टम को मजबुत बनाये रखने में मदद करती है। इससे सरीर के अंदर के फिशाक्त पदात बाहा निकल कर हमारा पाचनतंत ठीक करते हैं। पेट के साफ होने से इससे तचा सम्बंदित कोई भी समस्चाएं नहीं होती। और तचा में निकार आता है। दूसरा है जूरियां हटाए। कटहल के बीज में पाए जाने वाले रासानिक तचा में होने वाली जूरियों को दूर करने में मदद करते हैं। इसका इस्तमाल करने के लिए आप आधा कब ठंडे दूद में कटल के बीजो को डाल कर धिगोएं करीब एक गंटे भिगोने के पाद इसे महिन पीस कर पेश्ट तयार कलने अब इस पेश्ट को रोज चहरे पर लगा कर कुछ समय के लिए छोड़ दे ऐसा करने से जल्दी आपकी तचा जवाँ दिखने लगेगी तीसरा है बालो की ग्रोथ में मददगार करे कटल के भीजो में भरपूर मात्रा में विटामिस के गुड़ पाए जाते हैं जो बालो की नमी को बनाए रखने के साथ उसकी ग्रोथ में भी मदद करते हैं चोथा है एनिमिया दूर भगाए शरीर में आईरन की कमी होने से एनिमिया होनोई का खत्रा बना रहता है जिससे सरीर काफी कमजोर हो जाता है इस कमी के पूरा करने के लिए कटल के बीजो का सेवन करना काफी अच्छा उपचार माना जाता है इसमें मौजूद प्राकिति गुर जल्दी आपको इस विमारी से निजात दिलाने में मदद करते हैं धन्यवाद